एक युवक ने साधी के दो साल बाद परदेश जाकर ब्यापार करने की इच्छा अपने पिता से जताई पिता ने अनुमती दी तो अपनी गर्वती पतनी को अपने माता पिता के जिलमेदारी पर छोड़ करके ब्यापार करने परदेश चला गया परदेश में जाकर उसने बहुत सा धन कमाया और धनी सेट बन गया 17 बर्स धन कमाने में लग गए और संतुष्ट हो करवा घर वापस लोट रहा था उसने अपने पत्नी को पत्र लिखा और जहाज में बैठ गया उसी जहाज में एक बेक्ती बैठा हुआ था जो बहुत ही दुखी था सेथ ने उसे उसके दुख का कारण पूछा तो उसने बताया कि इस परदेश में ग्यान की कोई कदर नहीं है मैं यहाँ ग्यान सोत्र बेचने आया था लेकिन कोई लेने को तयार नहीं है सेथ ने सोचा मैंने इस देश में बहुत धन कमाया है और मेरी आप करम होम है इसका मान रखने के लिए सेथ ने ग्यान सोत्र खरीदने की इच्छा जताई उस बेक्ती ने कहा मेरे हर ग्यान सोत्र की कीमत बहुत महेंगी है जो की पाचसो सोन मुद्रा है पहले तो सेथ को सौधा बहुत महेंगा लगा लेकिन करम होमी का सम्मान करने के लिए उसने सेथ ने पाचसो सोन मुद्रा उस बेक्ती को दे दे बेक्ती ने पहला ग्यान सोत्र दिया और बोला कोई भी कारे करने से पहले दो मिनिट सोच लेना सेठ ने सूत्र अपनी किताब में लिख लिया कई दिनों की यात्रा के बाद सेठ अपने नगर में पहुँचा सेठ ने सोचा इतने दिनों के बाद घर वापिस लोटा है तो क्यों न बिना बताये चुपके से पत्नी के पास पहुँचूं और उसे सर्प्राइज दे दे अपने दोहरपालों को मौन रहने का आदेश देकर सीधा पत्नी की कमरे में पहुँचा तो वहां का नजारा देखकर उसके पैरों के नीचे की जमीन खिसक गई पत्नी के साथ पलंग पर एक ब्यक्ति सोया हुआ था अत्यनत क्रोध में आकर उसने सोचा मैं परदेश में भी इनकी चिंता करता रहा और यह यहां किसी और ब्यक्ति के साथ आज मैं इन दोनों को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा क्रोध में आकर उस ब्यक्ति ने तलवार उठाई और उन दोनों पर प्रहार करने ही वाला था कि उसे पाँच सो सौन मुद्रा से मिला पहला ग्यान सोत्रियाद आ गया कि कोई भी कारे करने से पहले दो मिनिट सोच लेना चाहिए वा पीछे की तरफ हटा और तलवार एक बरतन से टकरा गई उसकी आवाज सुनकर पत्नी की आखे खुली उसने अपने पती को देखा और बहुत खुस हो गई और बोली आपके बिना जीवन सुना सुना था इतने बर्स मैंने कैसे आपके बिना निकाले हैं या मैं ही जानती हैं शेट तो पलंग पर सोय बेक्ती को देख करोधित था पत्नी में युवक को बोला बेटा उठ जाओ तेरे पिता जी आये हैं जैसे है युवक उठा उसने अपने पिता को प्राम करने के लिए जुका उसकी पगड़ी सेट के पैरों में गिर गए उसके लंबे बाल बिखर गए पत्नी ने कहा स्वामी ये आपकी बेटी है पिता की गैर मौजूदगी में इसे कोई आच ना आए इसलिए मैंने इसे ए अगर आज मैंने उस घ्यान सोत्र को ना पनाया होता तो पता नहीं करोध में कितना बड़ा अनर्थ हो जाता ग्यान का सोत्र उस दिन तो मुझे बहुत महेंगा लग रहा था लेकिन आज जो मुझे मिला है उसके लिए तो 500- 500 मुद्राय भी कम है ग्यान तो अनमोल है इस कहानी का सार यहा है कि जीवन में जो दुखों से बचा कर शुफ की बरसात कर सकते हैं वह अक्रोध के दो मिनट है अर्थात आप अपनी जिंदगी में कुछ भी करने जा रहे हो तो पहले अच्छे से सोच लेना चाहिए कि आवाकार सही है या गलत जै स्री कृष्णा मित्रोध यदि आप वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके लिख देना जै स्री कृष्णा